नमस्कार दोस्तों, आप सबका फिर से स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज के इस वीडियो में जैसे कि आप सबको पता ही होगा कि भारत और साउथ अफ्रीका के बीच पहला वनडे वनडे यानी ओडीआई मैच खेला जाने वाला है आज दोपहर को, जिसकी मैं आपको चार ड्रीम इलेवन की विनिंग टीम्स दिखाने वाला हूँ, जिससे कि आपको अच्छी खासी अर्निंग हो सकती है या फिर आप ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग ज़रूर जीत सकते हैं। तो दोस्तों जैसे कि आपको मैच दिख ही रहा होगा, उस पर आपको क्लिक कर लेनी है और अगर आपने अब तक टीम नहीं बनाई तो आपको नीचे क्रिएट अ टीम का जो ऑप्शन मिलता है उस पर क्लिक करनी होगी। लेकिन मैं ऑलरेडी चार टीम्स बना के रख चुका हूँ, जिसे ए my team पर जाके मैं एक एक करके एडिट करके आपको दिखाता जाऊँगा किस किस को लेना है, किस किस को नहीं लेना है, कैप्टन और वाइस कैप्टन किससे बना सकते हैं, ये भी मैं आपको बताता जाऊँगा। लेकिन दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले रिक्वेस्ट करूँगा कि अगर आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब तो कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूलिए, ताकि ऐसे वीडियो आप तक पहुँचते रहे, आप अच्छे से अर्निंग करते रहे। साथ ही साथ कहूँगा दोस्तों पिछले वीडियो जाके देख सकते हैं, काफ़ी अच्छे प्रेडिक्शन जा रहे हैं, इतने बुरे भी नहीं जा रहे। साथ ही साथ चलिए दोस्तों चलिए शुरू कर लेते हैं वीडियो को। My team पर क्लिक करके पहली टीम को मैं आपको एडिट करके दिखा देता हूँ। यहाँ पे पहली टीम में मैं क्विंटन डिकॉक और संजू सैमसन इन दोनों के साथ जा रहा हूँ दोस्तों। अगर आप चाहें तो आ, संजू सैमसन को यहाँ पे ड्रॉप कर सके सकते हैं, क्योंकि ये छठे नंबर पे बैटिंग करने के लिए आ सकते हैं, तो इसीलिए उनको काफ़ी कम चांस रहेगा। लेकिन फिर भी अगर ज़्यादा विकेटें पड़ जाती है तो ज़्यादा चांस भी मिल सकता है, लेकिन उसके चांसेस थोड़े कम रहेंगे। तो इसीलिए यहाँ पर मैं इन दोनों के साथ जा रहा हूँ। अगर आप चेंज करना चाहें तो कर सकते हैं। इसके अलावा ईशान किशन के चांसेस काफ़ी कम है, हेनरिक क्लासन के भी चांसेस काफ़ी कम है। तो अभी फ़िलहाल चलते हैं बैटिंग पर। तो यहाँ पे आपको शिखर धवन रहेंगे, शुभमन गिल रहेंगे, डेविड मिलर भी रहेंगे हमारे पास। तीनों की तीनों को हम इस टीम में ज़रूर शामिल करेंगे। इसके अलावा ऑलराउंडर पर चलते हैं तो शार्दुल ठाकुर है मेरे पास, एडम मरक्रम को भी मैं लूँगा, ये भी ज़रूर खेलेंगे, और डी प्रिटोरियस को भी मैं ज़रूर लूँगा, क्योंकि ज़रूरत पड़ने पर बैटिंग में अच्छे चौके छक्के लगाते हैं, यानी इनको अगर बीस तीस बॉल भी मिल जाए तो ये अच्छा स्कोर खड़ा कर सकते हैं। इसीलिए साथ ही साथ बैटिंग के साथ साथ बॉलिंग में भी अच्छा परफॉर्मेंस कर सकते हैं और विकेटें निकाल सकते हैं। तो इसी वजह से डबल ऑप्शन रहेंगे, इसीलिए शार्दुल ठाकुर और डी प्रिटोरियस इन दोनों को मैं ज़रूर रखूँगा इस टीम में, और मरक्रम बैट्समैन है तो इनको भी मैं ज़रूर रखूँगा। तो इस तरह से तीन ऑलराउंडर मैं इस टीम में शामिल कर रहा हूँ। इसके बाद गेंदबाजी की बात करें तो ऑफकोर्स यहाँ पे दीपक चहर शुरुआती झटके दे सकते हैं, तो इसीलिए इनको तो ज़रूर रखूँगा। रबाडा का जो रिसेंट फॉर्म है टी ट्वेंटी का, इसके हिसाब से मुझे लगता नहीं कि इनको पिक करना चाहिए। अगर आप करना चाहे तो कर सकते हैं। इसके अलावा मैं बिश्नोई खेलते हैं तो बिश्नोई को लूँगा, अगर कुलदीप यादव खेलते हैं तो कुलदीप यादव को भी यहाँ पे, मतलब बिश्नोई की जगह पे अगर खेलते हैं तो कुलदीप यादव को पिक कर लूँगा। अगर बात करें तीसरे गेंदबाज की तो केशव महाराज ने काफ़ी अच्छा फॉर्म दर्शाया था टी ट्वेंटी में, तो यहाँ पे मैं उनको भी ज़रूर इस टीम में शामिल कर लूँगा। और यहाँ पे देख सकते हैं तीन ऑलराउंडर लिए हैं, इस वजह से तीन ही गेंदबाज ले सकते हैं, ज़्यादा गेंदबाज हम नहीं ट्राई कर सकते।
इसके बाद अब बात करते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन की, तो इसके लिए हमें जाना होगा नेक्स्ट पर और देखना होगा कैप्टन और वाइस कैप्टन किससे बना सकते हैं। तो of course Quinton de Kock South Africa के लिए ओपनिंग करेंगे, तो वही शुभमन गिल भारत के लिए ओपनिंग करेंगे। तो इसीलिए इन दोनों को मैं इस टीम का कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाने जा रहा हूँ। चलिए दोस्तों एक बार टीम प्रीव्यू कर लेते हैं। सबसे पहले देख सकते हैं यहाँ पर हमारे पास दो कीपर है, संजू सैमसंग और क्विंटन डिकॉक। इसके अलावा किसी और को मैं इस टीम में नहीं ले रहा हूँ। अगर बात करें बैटिंग की तो यहाँ पर शिखर धवन है, शुभमन गिल है, डेविड मिलर है, तीनों की तीनों बेस्ट है दोस्तों। और क्विंटन डिकॉक तो काफ़ी बढ़िया फॉर्म में चल रहे हैं। अभी पिछले दो लास्ट टी ट्वेंटी दो मैचेस में उन्होंने फिफ्टीज़ लगाई थी और धमाकेदार फिफ्टीज़ लगाई थी, तो मुझे लगता है ये ज़्यादा बढ़िया पिक रहेंगे हमारे लिए। और संजू सैमसंग भी विकेट कीपिंग करेंगे, साथ ही साथ अगर ज़रूरत पड़ी तो बैटिंग में अगर इनको कुछ गेंदें भी मिल जाए तो ये भी अच्छा खासा स्ट्राइक रेट रख सकते हैं। तो इसीलिए इनको पहली मैच में मैं पिक कर रहा हूँ। अगर आप इन्हें पिक नहीं करना चाहें तो मैं किसी और को आपको ज़रूर सजेस्ट कर करूँगा, लेकिन अगली टीम में मैं आपको दिखाऊंगा कि किसको ले सकते हैं। अगर बात करें ऑलराउंडर में तो ऑलराउंडर में शार्दुल ठाकुर है, डी प्रिटोरियस है, एडम मार्करम है। तो इस तरह से इन तीनों को मैं इस टीम में शामिल कर रहा हूँ पहली मैच में, क्योंकि तीनों की तीनों बेस्ट है और अच्छा परफॉर्मेंस कर सकते हैं। गेंदबाजी की बात करें तो दीपक चहर है मेरे पास, उसके बाद आर बिश्नोई है, आर बिश्नोई और कुलदीप यादव, इसमें से जो भी खेलता है तो उनको पिक कीजिएगा जो खेलता है। अगर दोनों खेलते हैं तो आर बिश्नोई को पिक कीजिएगा। केशव महाराज को भी मैं इस टीम में आपको पिक कर रहा हूँ। तो इस तरह से ये मुझे लग रहा है अच्छी खासी टीम है, संतुलित टीम है। और इस टीम की अगर बात करें कैप्टन और वाइस कैप्टन की तो डिकॉक भारत माफ कीजिएगा अफ्रीका की तरफ से ओपनिंग के लिए आएंगे, तो शुभमन गिल भारत की तरफ से ओपनिंग के लिए आएंगे। तो दोनों ज़बरदस्त फॉर्म से गुजर रहे हैं, क्योंकि रिसेंटली शुभमन गिल भी हंड्रेड करके आए हैं, एक सौ उन्नीस रन किया था उन्होंने जो लास्ट मैच प्ले किया था उसमें। और डिकॉक तो लास्ट दोनों मैचेस में फिफ्टी लगाकर आए हैं। वो हालांकि वो टी ट्वेंटी मैच थे, लेकिन वनडे मैच उससे भी बेहतर रहता है दोस्तों, यानी ज़्यादा चांस रहता है। तो इसीलिए मुझे लगता है क्विंटन डिकॉक और शुभमन गिल इन दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाना काफ़ी फ़ायदेमंद रहेगा। काफ़ी बढ़िया टीम है दोस्तों। ऑफकोर्स आप इसे ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कर सकते हैं, आप इसे स्मॉल लीग के लिए यूज़ कर सकते हैं, दोनों लीगों के लिए यूज़ कर सकते हैं। इस टीम को क्लोज कर लेते, सेव कर लेते और दूसरी टीम में आपको दिखा देता हूँ। दूसरी टीम की अगर बात करें तो यहाँ पे मैं शुरुआत से ही चेंज करने वाला हूँ। यहाँ पे मैं यहाँ पे संजू सैमसंग को ड्रॉप करने वाला हूँ, क्विंटन डिकॉक को ही इस टीम में रखने वाला हूँ। इसके बाद बैटिंग पर चलते हैं शुभमन गिल है, उसके बाद शिखर धवन है, जे मलान खेलते हैं तो इनको ज़रूर पिक कीजिएगा, इनका भी परफॉर्मेंस अच्छा होता है। श्रेयस अय्यर को भी इस टीम में लूँगा, डेविड मिलर मिलर को भी मैं इस टीम में शामिल करूँगा। और यहाँ पे मैं इसके अलावा बैटिंग में पांच बल्लेबाज ऑलरेडी ले चुका हूँ, तो यहाँ पे कोई नहीं लूँगा। यहाँ पे अगर देखते तो मैं यहाँ पे सिर्फ शार्दुल ठाकुर के साथ जा रहा था, लेकिन संजू सैमसंग को मैंने ड्रॉप किया है, तो मैं यहाँ पे डी प्रिटोरियस या फिर एडम मार्करम इन दोनों में से एक को पिक करूँगा। तो मुझे लगता है कि डी प्रिटोरियस ज़्यादा बेटर रहेंगे, क्योंकि ये ज़्यादा बेटर ऑलराउंडर है, बैटिंग बॉलिंग तो अच्छी कर ही लेते, साथ साथ गेंदबा बल्लेबाजी भी अच्छी कर लेते, तो इसलिए इनको मैं ज़्यादा प्रेफर करूँगा एडम मार्करम से। एडम मार्करम को कभी गेंदबाजी मिलती है कभी नहीं मिलती है, तो वो एक थोड़ा लॉस हो सकता है हमारा, इसीलिए प्रिटोरियस को पिक कर रहा हूँ। अगर गेंदबाजी की बात करें तो यहाँ पे मैं रबाडा को पिछली टीम में नहीं ले पाया था, तो इस टीम में ज़रूर ले लूँगा। दीपक चहर को ऑफकोर्स वापस पिक करूँगा और यहाँ पे तीसरे वेन पार्नेल को मैं यहाँ पे पिक करूँगा, ताकि आपको मतलब ज़्यादा अच्छे से आपको फ़ायदा हो और आप ग्रैंड लीग जीत सके, अच्छी खासी अर्निंग कर सके। फिर से एक बार टीम प्रीव्यू कर लेते हैं, उससे पहले नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे और देखेंगे कि कैप्टन और वाइस कैप्टन हम किसे बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैं हाँ ऑफकोर्स शिखर धवन को इस टीम का कैप्टन बनाने जा रहा हूँ, तो वही शार्दुल ठाकुर को इस टीम को वाइस कैप्टन बनाने जा रहा हूँ। आप चाहे तो डी प्रिटोरियस को भी बना सकते हैं, लेकिन मुझे लगता है शार्दुल ठाकुर को बनाना बेहतर रहेगा। अगर आप चाहे तो डी प्रिटोरियस को भी बना सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं है। हाँ, पर मैं मुझे लगता मुझे लगता है डी प्रिटोरियस की जगह पे शार्दुल ठाकुर को बनाएंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा, क्योंकि इनको भी गेंदबाजी तो मिलनी फिक्स है और यहाँ पे ज़रूरत पड़ी तो इनको अगर मतलब ज़्यादा स्ट्राइक रेट से बल्लेबाजी करनी रही और अच्छी स्थिति रही तो इनको ऊपर भी भेजा जा सकता है शार्दुल ठाकुर को। वही बात डी प्रिटोरियस के साथ भी हो सकती है। तो इन दोनों में से किसको वाइस कैप्टन बनाना है आप पर निर्भर करता है। फिलहाल तो मैं शार्दुल के साथ जाऊंगा। फिर से एक बार टीम प्रीव्यू करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पर देख सकते हैं क्विंटन डिकॉक को ऑफकोर्स लिया है, उसके बाद शिखर धवन है, श्रेयस अय्यर, शुभमन गिल है, डेविड मिलर है, जे जे मलान को मैंने इस टीम में पिक किया। ये अगर खेलते तो इनको ज़रूर पिक कीजिएगा। अगर बात करते हैं ऑलराउंडर्स की तो शार्दुल ठाकुर और डी प्रिटोरियस, इस तरह से तीन ऑल दो ऑलराउंडर मैं इस टीम में ले रहा हूँ। तीन की जगह पे गेंदबाजी में दीपक दीपक चहर है, वेन पार्नेल है और कगिसो रबाडा, इन तीनों को इस टीम में शामिल कर रहा हूँ। काफ़ी बेहतर टीम बनी है दोस्तों और मुझे लगता है यहाँ पे हमारे जो दुर्ग किक के साबित होने वाले प्लेयर रहेंगे श्रेयस अय्यर और यहाँ पे एक और बात जे मलान मुझे लगता है ज़्यादा बेटर रहेंगे, क्योंकि दोनों के दोनों बेस्ट है दोस्तों, तो इसीलिए इनको मैं यहाँ पर दोनों को इस टीम में ज़रूर शामिल करूंगा। कैप्टन और वाइस कैप्टन की बात करें तो शिखर धवन ऑफकोर्स काफ़ी लोगों ने पिक किया है, लेकिन शार्दुल ठाकुर को चार पाँच परसेंट ही लोगों ने पिक किया है, तो एक अच्छा हमारा कॉम्बिनेशन बन चुका है। कैप्टन और वाइस कैप्टन भी अच्छे हैं दोस्तों, आपको फ़ायदा करा के दे सकते हैं, तो इसीलिए इन दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाने जा रहा हूँ। कुल मिला के टीम अच्छी है, इस टीम को ज़्यादा से ज़्यादा ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करेंगे तो बेटर रहेगा। स्मॉल लीग के लिए अगर आप यूज़ करना चाहें तो कर सकते हैं, लेकिन ग्रैंड लीग के लिए ज़्यादा बेटर रहेगी ये टीम। कुल मिला के एक अच्छी टीम है, इसे भी क्लोज कर लेते हैं, सेव कर लेते हैं। काफ़ी मतलब यहाँ पे अच्छे अच्छे प्लेयर हमने चूज़ कर लिए। इसके बाद तीसरी टीम हमें देख लेनी है और इसके लिए हमें इस टीम को क्लोज करना होगा और तीसरी टीम पर जाना होगा।
तीसरी टीम की अगर बात करें तो यहाँ पे मैं फिर से सिर्फ क्विंटन डिकॉक के साथ ही जाने वाला हूँ। उसके बाद बैटिंग की बात करें तो शिखर धवन है, शुभमन गिल है, श्रेयस अय्यर, डेविड मिलर है। तो यहाँ पे अगर आप चाहे तो श्रेयस अय्यर या फिर किसी और को अगर ड्रॉप करें तो यहाँ पे टी बावुमा को ज़रूर लीजिएगा। जी हाँ दोस्तों, टी बावुमा भी एक अच्छे खासे प्लेयर है। लास्ट जो मैच उन्होंने भारत के खिलाफ जीता था जिसमें इनका हंड्रेड था, तो आप यहाँ पे इनको ट्राई कर सकते हैं। और रजत पाटीदार भी खेलने के काफ़ी ज़्यादा चांसेस है, ऋतुराज गायकवाड़ और त्रिपाठी से ज़्यादा चांसेस है पाटीदार के कहा जा रहा है, तो इसीलिए आप रजत पाटीदार को भी चूज़ कर सकते हैं। तो तीसरी टीम में बात करें तो यहाँ पे मैं फिर से इस तरह से चार बल्लेबाज ले रहा हूँ, लेकिन फिर भी अगर आप टी बावुमा और रजत पाटीदार इन दोनों को पिक करेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा आपके लिए। फिर भी अगर बात करें तो ऑलराउंडर में शार्दुल ठाकुर और पहली बार मैंने प्रिटोरियस को लिया था लास्ट मैच में, तो यहाँ पे एडम मार्करम को ट्राई करने वाला हूँ। इसके अलावा फुलकोया अगर खेलते हैं तो एडम मार्करम की जगह पे फुलकोया को आप चूज़ कर सकते हैं। इसके बाद गेंदबाजी की बात करें तो गेंदबाजी में दीपक चहर है। उसके बाद मेरे पास लुंगी इंगिडी को मैंने अभी तक नहीं लिया था, बिश्नोई को ले रहा हूँ, केशव महाराज को ले रहा हूँ। अगर आप चाहे तो यहाँ पे बिश्नोई की जगह पे या फिर दीपक चहर की जगह पे सिराज अगर खेलते हैं तो सिराज को भी ट्राई कर सकते हैं, लेकिन मुझे लगता है ये ज़्यादा बेटर रहेंगे। अगर बात करें नेक्स्ट पर क्लिक करके कैप्टन और वाइस कैप्टन हम किसे बना सकते हैं तो वो भी देख लेते हैं। यहाँ पे मैंने थोड़ा हटके सोचा है तो डेविड मिलर को ऑफकोर्स हमारा हमें पता है रिसेंटली फॉर्म काफ़ी अच्छा जा रहा है, टी ट्वेंटी में उन्होंने हंड्रेड बनाया था भारत के खिलाफ। वही अगर बात करें वाइस कैप्टन की तो श्रेयस अय्यर को मैं इस टीम का वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। थोड़ा सरप्राइजिंग है लेकिन फ़ायदेमंद साबित हो सकते हैं दोस्तों, क्योंकि आपको मैं उससे पहले टीम प्रीव्यू बता देता हूँ। सबसे पहले अगर बात करें तो क्विंटन डिकॉक रहेंगे मेरे पास। इसके बाद चार बैट्समैन है मेरे पास, जैसे कि आप देख पा रहे शिखर धवन है मेरे पास, डेविड मिलर है, श्रेयस अय्यर है, शुभमन गिल है। इसके बाद मार्करम को लिया है मैंने और शार्दुल ठाकुर को लिया है एज ऑलराउंडर। गेंदबाजी में मैं इस बार चार गेंदबाजों के साथ जा रहा हूँ, दीपक चहर, उसके बाद केशव महाराज, लुंगी इंगिडी और आर बिश्नोई। तो इस तरह से मैंने रबाडा को यहाँ पे नहीं लिया है, फिर भी अगर आप चाहे तो रबाडा को लेना चाहे तो ले सकते हैं, लेकिन मुझे लगता है ये चार गेंदबाजों का कॉम्बिनेशन ज़्यादा बढ़िया रहेगा, ज़्यादा हिट रहेगा। वही अगर बात करें कैप्टन और वाइस कैप्टन की तो ऑफकोर्स डेविड मिलर तो काफ़ी अच्छे फॉर्म में है, इनका परफॉर्मेंस अच्छा रह सकता है। वही वाइस कैप्टन की बात करें तो श्रेयस अय्यर इतने अच्छे फॉर्म में नहीं है, लेकिन फिर भी आप इनको वाइस कैप्टन बनाइएगा, एक सरप्राइजिंग पिक होगा दोस्तों। और अगर ये अच्छा कर जाता है तो आपको काफ़ी ज़्यादा फायदा करा के दे सकते हैं, आपको ग्रैंड लीग जिता सकते हैं या फिर अच्छी खासी अर्निंग तो पक्का करा के दे सकते हैं, क्योंकि काफ़ी कम लोग रहेंगे इनको पिक करेंगे। और साथ ही साथ इनको अगर कैप्टन और वाइस कैप्टन भी बनाना काफ़ी मुश्किल है, लोगों लोग मुझे नहीं लगता है ज़्यादा लोग इनको कैप्टन या वाइस कैप्टन बना सकते हैं। तो इसीलिए अगर आप उल्टा भी करेंगे यानी श्रेयस अय्यर को कैप्टन और vice captain David Miller Miller को, तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि श्रेयस अय्यर नंबर दो पर बैटिंग करने आएंगे, वन डाउन बैटिंग करने आएंगे, तो इनको ज़्यादा चांसेस रहेगा। वही डेविड मिलर की बात करें तो मुझे लगता है चौथे नंबर पर बैटिंग करने आ सकते हैं, चौथे और मरक्रम पाँचवें स्तर से मुझे लगता है, क्योंकि डिकॉक और जे मलान तो ओपनिंग के लिए आएंगे और उसके बाद टी बहुमा बैटिंग के लिए आएंगे और फिर मिलर और मरक्रम, इस तरह से मुझे लगता है यहाँ पे चॉइस रहेगी। तो इसीलिए आप उल्टा करेंगे, मतलब अय्यर को कैप्टन और मिलर को वाइस कैप्टन, तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं, और इसी तरह से भी रखेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं। और अगर आप और भी मल्टीपल टीम लगाते तो वहाँ पे अय्यर को ज़रूर कैप्टन बना सकते हैं। तो इस तरह से ये भी टीम काफ़ी बढ़िया है, लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा इस टीम को ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा, स्मॉल लीग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन पहले एक ग्रैंड लीग लगा दीजिएगा, उसके बाद चाहे जितने स्मॉल लीग लगाए कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं। तो कुल मिला के एक अच्छी खासी टीम बनी है, इसे भी क्लोज कर लेते, सेव कर लेते। और चौथी और आखिरी टीम में मैंने थोड़ा सरप्राइजिंग बना है तो वो भी देख लेते। उसके लिए हमें सबसे पहले हमें डिकॉक को चूज़ करना है। अगर आप चाहे तो संजू सैमसन को पिक कर सकते हैं, लेकिन मैं डिकॉक के साथ ही जाऊंगा। बैटिंग पर चलते तो शिखर धवन रहेंगे, शुभमन गिल और जे मलान, इन दोनों को मैंने ड्रॉप कर लिया है। श्रेयस अय्यर रहेंगे, डेविड मिलर रहेंगे, टी बहुमा रहेंगे और रजत पाटीदार। जैसे कि मैंने आपको बताया इनके खेलने के काफ़ी ज़्यादा चांसेस है, तो इसीलिए ये तीनों मैंने पिक किए जो थोड़ा रिस्की है, श्रेयस अय्यर, टी बहुमा और रजत पाटीदार। लेकिन दोस्तों फ़ायदेमंद साबित भी हो सकते हैं। अगर ऑलराउंडर्स की बात करें तो डी प्रिटोरियस और शार्दुल ठाकुर तो रहेंगे ही मेरे पास। आप चाहे तो इन दोनों में से किसी एक को ड्रॉप करके एडम मरकम को ट्राई करना चाहे तो कर सकते हैं। गेंदबाजी की बात करें तो यहाँ पे मैंने फिर से दीपक चहर को ले ड्रॉप कर दिया है और रबाडा को भी ड्रॉप कर दिया है। एंड्रिक नोजे को अभी तक नहीं लिया था, यहाँ पे ले लूँगा। बिश्नोई को यहाँ पे लूँगा और आवेश खान को भी इस टीम में ज़रूर रखूँगा। तो कुल मिला के थोड़ी अलग टीम लग रही है जो कि काफ़ी मतलब रिस्की भी है, लेकिन फ़ायदे भी फ़ायदेमंद भी साबित हो सकती है। तो यहाँ पे आर बिश्नोई को बार बार पिक करने का यही का रीज़न है कि पिच पर स्पिन अच्छे से चल सकती है। तो इसके बाद अगर नेक्स्ट पर क्लिक करते हैं और देखते हैं कि कैप्टन और वाइस कैप्टन हम कैसे बना सकते हैं, तो यहाँ पे मैं जाऊँगा टी बहुमा के साथ कैप्टन के लिए और पाटीदार को लिए वाइस कैप्टन के लिए। थोड़ा चौंक जाएंगे दोस्तों, लेकिन यही मैं करने वाला हूँ। अब फिर से टीम प्रीव्यू करते हैं। तो सबसे पहले डिकॉक को मैंने लिया है। इसके बाद बैटिंग में पांच बल्लेबाज है मेरे पास, शिखर धवन है, श्रेयस अय्यर है, रजत पाटीदार है, डेविड मिलर है और टी बहुमा है। यहाँ पे अगर बात करता हूँ मैं रजत पाटीदार की, तो रजत पाटीदार अगर नहीं भी खेलते और राहुल त्रिपाठी अगर इनके जगह पे खेलते तो इनको ले लीजिएगा और इन्हीं को क्या वाइस कैप्टन भी बना दीजिएगा राहुल त्रिपाठी को। जी हाँ दोस्तों, और अगर ईशान किशन खेलते हैं तो ईशान किशन को भी आप ले सकते हैं इनके जगह पे। और आ, मतलब अगर ये नहीं खेलते हैं तो, और अगर ईशान किशन को भी आप वाइस कैप्टन बनाते तो भी चलेगा। उसके बाद अगर टी बाउमा को मैंने कैप्टन बनाया तो वही अगर बात करें पहले ऑलराउंडर के तो शार्दुल ठाकुर और डी प्रिटोरियस को ले रहा हूँ और गेंदबाजी में आवेश खान है, बिश्नोई है और एनरिक नोर्जे को ले रहा हूँ। तो पूरी तरह से हटके टीम है, काफ़ी रिस्की टीम है, मैं नहीं कहूँगा रिस्की नहीं है। दोस्तों ये टीम आपको सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करनी है, स्मॉल लीग के लिए बिल्कुल भी यूज़ नहीं करनी है, क्योंकि मुझे लगता है ये दोनों जो है टी बाउमा और रजत पाटीदार काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस करने वाले, क्योंकि ओडीआई है तो टी बाउमा को काफ़ी मतलब सेट होने के लिए टाइम भी रहेगा। कुछ शुरुआत में वो कुछ देर तक मुझे नहीं लगता कि शॉट्स खेलेंगे, लेकिन उसके बाद सेट होने के बाद ये ज़रूर अच्छे शॉट्स खेलेंगे। हो सकता है आज ये शतक कर जाए या फिफ्टी भी कर सकते हैं। तो इसलिए कैप्टन और रजत पाटीदार अपनी टी-, टीम में जगह बनाने के लिए खेलेंगे, तो मुझे लगता है इनका भी परफॉर्मेंस शानदार रह सकता है। तो इसीलिए इन दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाने जा रहा हूँ। अगर आपको लगता है ये कि इनको कैप्टन बनाना चाहिए तो बनाइए, अदरवाइज़ अगर आप किसी और को भी बनाना चाहे तो भी बना सकते हैं, लेकिन मुझे लगता है ये ज़्यादा बेटर रहेंगे। इस तरह से शायद ही किसी ने सोचा होगा इस तरह का कॉम्बिनेशन। तो अगर ये दोनों अगर काम कर जाते हैं तो आपको काफ़ी फ़ायदा करा के दे सकते हैं और आपको ग्रैंड लीग भी जिता सकते हैं। तो इसीलिए मैंने इस तरह से टीम बनाई है। तो कुल मिला के काफ़ी अच्छी टीम है, इसे भी क्लोज कर लेते हैं, सेव कर लेते हैं। और आखिर में यही कहूँगा दोस्तों, एक बात और कहूँगा, ड्रीम इलेवन में अगर कुछ ज़्यादा चेंजेस रहते हैं तो मैं एक और फाइनल टीम आपको ज़रूर बताऊँगा। और अगर आप टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए, कुछ भी चेंजेस रहते हैं तो आपको बता सकता हूँ कि किसे ड्रॉप किया गया और उसकी जगह पे आप किसको ले सकते हैं। साथ ही साथ कुछ और भी अपडेट रहती है तो वो भी आपको बता सकता हूँ। तो I hope आपको मेरा ये वीडियो और मेरी ये सभी टीमें काफ़ी पसंद आए होंगे, और अगर पसंद आई तो इसे लाइक शेयर और कमेंट जरूर कर दीजिए। चैनल को भी अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूलें, ताकि ऐसे वीडियो आप तक पहुँचते रहे, आप अच्छे से अर्निंग करते रहे। तो ठीक है दोस्तों, आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद, गुड बाय और टेक केयर।